नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है GAIL India Limited. ये स्टॉक 223 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में इसने 1.73% का अपमूव दिया था फ्राइडे को। मार्केट कैप है इसकी 1,46,598 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 51.90% है। बुक वैल्यू 117 है। डिविडेंड यील्ड 2.47% है एंड फेस वैल्यू 10 है। फंडामेंटल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूँगी, आप देख सकते हैं। अभी के लिए शॉर्ट में देखें तो स्टॉक 15 200 दोनों डीएमए से ऊपर ट्रेड कर रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। पी रेशो की बात करें तो पी रेशो मीडियन से थोड़ी सी ऊपर है फाइव इयर्स के टाइम स्पैन पे, एंड वन मंथ के टाइम स्पैन पे देखें तो मीडियन चेंज हो चुका है एंड छोटी सी ऊपर है। मीडियन इसका 14.50 है एंड 14.80 पे ट्रेड कर रही है, तो कोई दिक्कत परेशानी की बात नहीं है। एक बार इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न चेक कर लेते हैं हम, कोई चेंज तो नहीं हुआ है। तो अभी तक कोई ऐसी ऐसा न्यूज़ नहीं है कि ये चेंज आया है कोई। तो अभी के लिए चलते हैं हम इसके चार्ट पे। चार्ट पे सबसे पहले हम देखेंगे कि हमें एक छोटा सा मूव मिला था जो कि है 1.73% का, एंड यहाँ पे एक बार हम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लगा के चलेंगे पहले तो, क्योंकि यहाँ का यहाँ हुआ नहीं है वो मेंटेन, तो एक बार लगा के देख लेते हैं। ओके, तो ये इसकी रेजिस्टेंस बनती है क्योंकि इसका what you call that open है, ये इसका ओपन है एंड uh, उसके बाद मार्केट थोड़ा थोड़ा नीचे गया है दोनों के बाद, एंड यहाँ पे ये रेजिस्टेंस लेके आया है जो इसका ओपन रहा है। थोड़ा सा इसको करेक्ट कर लेते हैं, थोड़ा सा ऊपर लग गया है, थोड़ा सा इसको हम करेक्ट करके यहाँ लेके आएंगे। ओके, तो बिल्कुल कहीं ना कहीं वहीं से उसके आसपास से ये रेजिस्टेंस, सॉरी यस रेजिस्टेंस लेके आया है एंड रिजेक्शन मिली है। तो अभी के लिए हम सपोर्ट एक बार बना के चले तो मुझे लगता है कि ये वाला भी सपोर्ट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि यहाँ पे देखिए यहाँ पे इसकी लाइंस टच हो रही हैं एंड इसके बीच में अभी स्टॉक ट्रेड करा था कुछ दिन, तो, तो कुछ दिन रहा है इसके बीच में एंड ये भी नीचे भी आया था, उसके बाद यहाँ से 216.65 के आसपास से रिवर्सल लेके गया था। तो अभी के लिए एक बार और ऊपर की रेजिस्टेंस हम चेक कर लेते हैं। ऊपर की रेजिस्टेंस रहेगी यहाँ पे, जहाँ पे पहले लेके गया था रेजिस्टेंस, यहाँ से तो रिजेक्शन लेके गया था, यहाँ के लिए रहेगी। एक बार वीकली हम चेक कर लेते हैं एंड कैंडल भी देख लेते हैं कि क्या बायर्स के हाथ में स्टॉक है, सेलर्स के हाथ में है। तो वीकली अगर हम चेक करें यहाँ पे तो पीछे तक देख लेते हैं कुछ है तो नहीं हमारा चार्ट, कुछ ऊपर नीचे रहा हो तो। तो यहाँ पे अभी के लिए कुछ भी नहीं है, ये इसका बिल्कुल हाई पॉइंट है एंड uh, देखा जाए तो इसने कहीं ना कहीं हाई भी बनाया है इन दो तीन वीक्स पहले, तो अभी उस हाई को ब्रेक तो नहीं कर पाया है बट uh, उसके क्लोज ज़रूर है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो रेजिस्टेंस ऑफ कोर्स रहेगी ही रहेगी, क्योंकि ये है इसके हाई की 1 2 3 4 5। तो ये फिफ्थ वीक कंप्लीट हुआ है एंड ये जो वीक था ये थर्ड जून वाला, तो ये आपको पता है इलेक्शन टाइम्स का था एंड यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशन देखी गई है। हाई इसने लगाया था 233.20, का एंड लो इसने लगाया है इस वीक में 173.50 का। उसके बाद रिवर्सल ऑफ कॉस्ट मिला है हमें नेक्स्ट वीक में एंड काफ़ी अच्छा रिवर्सल मिला, बट डाउन मूव इसमें हमें पॉजिटिव मूव ही मिला था। वैसे 4.11% का पॉजिटिव मूव मिला, उसके बाद हमें 4.29% का पॉजिटिव मूव मिला एंड उसके बाद so on so on so on. तो इस वीक में हमें आ, मिला है 1.55% का पॉजिटिव मूव एंड आरएसआई जो है हमारी 69.95 है, मतलब 70 पे है। एंड यहाँ पे आरएसआई ऑफ कोर्स सपोर्ट बनाती है एंड सपोर्ट बना के भी ये यहाँ पे रिवर्सल देती है। एंड आरएसआई के पास देखें तो वीकली आरएसआई के पास हेडरूम है अभी मूव करने के लिए, अगर हमें मूव मिलता है तो देखते हैं डेली चार्ट जो है क्या कहता है। एंड स्टॉक डेफिनेटली यहाँ पे सेलर, सॉरी सेलर्स नहीं, बायर्स के हाथ में है, बट हाँ यहाँ पे सेलर्स ज़रूर एक्टिवेटेड हैं, वो रहे हैं एंड यहाँ पे शॉर्टर्स ने शॉर्ट भी किया है, तो उस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रख के चलें। अभी के लिए ट्रेडिंग व्यू का बताएं तो ट्रेडिंग व्यू ने यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बाई का दिया है आ, अपना technical analysis. यहाँ पे ये नैरो, पहले ही इसका टमी बन गया था एंड माउथ ब्रॉड हो गया था, टमी बन गया था, अभी इसका माउथ फिर से नैरो हो रहा है एंड हो सकता है कि हम फिर से एक नए ब्रेकआउट की तैयारी कर रहे हो यहाँ पे। तो अभी के लिए अगर हम देखें तो थोड़ा सा ये ना एक चैनल भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो थोड़ा सा जल्दी जल्दी में यहाँ पे बनाते हैं हम चैनल, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। तो ओके, तो ये हमें समवॉट थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, थोड़ा सा कनेक्ट करते हैं। ओके, तो समवॉट ये चैनल क्लियरली नहीं बोलूँगी मैं कि ये बहुत परफेक्ट चैनल बन रहा है, बट ये समवॉट कहीं ना कहीं ये चैनल हमें बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे लेके चलते हैं। ओके यस, तो कहीं ना कहीं ये चैनल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। हो सकता है ये चैनल के आसपास से ही इसने रिवर्स लिया है। वैसे बहुत प्रोमिनेंट चैनल नहीं है जो मैं बोलूँ कि हाँ ये बहुत अच्छा चैनल बना है, ये थोड़ा आ, सस्ता एवं टिकाऊ वाला चैनल है, थोड़ा सा काम चलाऊ वाला चैनल। तो अभी के लिए चैनल के अंदर ही ये ट्रेड कर रहा है, रिजेक्शन भी वहीं से ले रहा है कहीं ना कहीं। थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेते हैं हम, यस, तो I think this is this this might work. तो ये वाला चैनल बन रहा है यहाँ पे। तो स्टॉक अभी ये वाले रेजिस्टेंस ब्रेक करने के लिए बहुत वॉल्यूम की जरूरत पड़ेगी। फ्राइडे को वॉल्यूम आया था 20 मिलियन का and that is not at all enough I think. उससे पहले 15 मिलियन का। ये स्टॉक काफ़ी स्ट्रॉन्ग है एंड इसमें वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा आता है, तो मुझे लगता है कि ये वाला वॉल्यूम से तो काम नहीं चलने वाला यहाँ के रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के लिए। बाकी अगर सेलर्स की पार्टिसिपेशन नहीं रहती है तो हो सकता है हो भी जाए, बट क्योंकि हाई के रेजिस्टेंस है तो मुझे लगता है सेलर्स की पार्टिसिपेशन यहाँ पे रहेगी। एंड ऊपर से यहाँ पे रेंज शिफ्ट हो रहा है, तो काफ़ी बार ये 60 को टेस्ट कर चुका है, ये तो थर्ड जून वाला है तो इसको हम इग्नोर करेंगे अभी। तो ये काफ़ी बार टेस्ट कर चुका है, 60 को क्रॉस नहीं कर पाया, बट जैसे ही 60 से ऊपर जाएगा टेस्ट करने फिर से आएगा 60 पे, तो थोड़ा सा इस चीज़ को संभल के चलें। अब फ्रेश एंट्री की बात करें तो वॉल्यूम के ऊपर खासा ध्यान रखना पड़ेगा। ट्रेडिंग व्यू ने स्ट्रॉन्ग बाई का दिया है, बट मुझे लगता है कि यहाँ पे ये कहीं क्रॉल ना करे अगर वॉल्यूम इतना ही रहता है तो। वॉल्यूम अगर अच्छा आ जाता है फर्स्ट हाफ में यूजली पता चल जाता है, वॉल्यूम अच्छा आ जाता है तो मुझे लगता है स्टॉक यहाँ से निकल सकता है एंड काफ़ी अच्छे मूव दे सकता है। तो वॉल्यूम के ऊपर डिपेंड करती है हमारी एंट्री एंड फ्रेश एंट्री की बात करें वैसे तो मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छे मूव ये दे सकता है। uh, यहाँ पे प्राइस बैंड टेन परसेंट का है एंड न्यूज़ एक आई है।
और वो न्यूज़ आई थी फोर्थ को। वैसे अभी वो पुरानी हो गई है न्यूज़, आज सेवेंथ है एंड कल एट्थ है, तो दो तीन दिन पुरानी हो गई है न्यूज़। बट यहाँ पे कुछ भी नहीं, इन्होंने नॉर्मल न्यूज़ है, एज, एज सच कोई प्राइस क्या पे डाउन मूव में किसी तरीके की मदद नहीं करेगी। यहाँ पे बस वही है कि इन्होंने बताया कि जो डीमटेरियलाइज्ड फॉर्म में थे, सॉरी मटेरियलाइज्ड फॉर्म में थे, जो मटेरियलाइज्ड फॉर्म क्या होता है कि जो इनके पास पहले सर्टिफिकेट आते थे घर पे कि ये शेयर आपके पास है, आपको पता है सर्टिफिकेट्स आते थे, तो जो पहले सर्टिफिकेट वाली फॉर्म में थे, मतलब मटेरियलाइज्ड फॉर्म में थे, तो उनको जैसे ही इनको मिला है वो उसकी इंटीमेशन इनको मिली है, तो इन्होंने फिफ्टीन डेज़ के अंदर अंदर वो सारे मटेरियलाइज करके इन्होंने एक्सचेंज पे चढ़ा दिए हैं। तो बस उसी की न्यूज़ है। तो कोई ऐसा प्राइस क्या पे डाउन मूवमेंट की कोई न्यूज़ नहीं है कि उससे कुछ मदद मिले। डिलीवरी परसेंटेज की बात करें फोर्टी थ्री पॉइंट एट फाइव गया है एंड ठीक है, थर्टी से ऊपर जब रहता है डिलीवरी परसेंटेज तो ठीक रहता है, but not enough, again not enough for this stock. इस स्टॉक में काफ़ी भारी भरकम काफ़ी अच्छा वॉल्यूम यूजली देखा गया है, तो मुझे लगता है कि वॉल्यूम के थोड़े से जंप की भी ज़रूरत है यहाँ पे, एंड यहाँ पे आके मुझे लगता है जंप मिलना संभव भी है। तो अभी के लिए ये जो टारगेट है ना, ये हम पहले भी लेके चले थे एंड यही वाले टारगेट हम लेके चलेंगे। मुझे लगता है कि मंथ एंड के आसपास, इसके आसपास ये ट्रेड करता हुआ हो सकता है एंड इसको अचीव करने के लिए हमें फोर्टीन परसेंट के मूव के आसपास की ज़रूरत है। बट फ्रेश एंड में कोई थोड़ा ज़्यादा शॉर्ट नहीं लेके चल रही, ये seven trading, sorry three trading weeks के का टारगेट है एंड मैं ज़्यादा शॉर्ट नहीं लेके चली। इनफैक्ट, इनफैक्ट हमारा ट्वेंटी थर्ड को बजट भी आने वाला है, तो हो सकता है कि हमें उससे पहले या बीच में रिवाइज़ करना पड़े, क्योंकि जो गवर्नमेंट की कंपनीज होती हैं, सेल वेल एंड ये, अ, अ, गैल वगैरह, ये सारी जो हैं ये गवर्नमेंट की कंपनीज हैं, तो उन पे थोड़ा सा फ़र्क तो पड़ता ही है चीज़ों का। जब बजट आता है तो फ़र्क पड़ता है, तो मुझे लगता है कि उस चीज़ को थोड़ा ध्यान में रख के चलें एंड, uh, एंट्री पॉइंट से वॉल्यूम के ऊपर खासा ध्यान दें। प्राइस को मैनिपुलेट किया जा सकता है, वॉल्यूम को नहीं, तो उसके ऊपर थोड़ा खासा ध्यान दें। एंड हिकअप ज़रूर मिल सकता है, अगर निकल गया तो टेस्ट करने आ सकता है, अगर टेस्ट नहीं करने आने की नौबत मिली तो ये हो सकता है यहीं पे क्रॉल करे, ठीक है। तो ये मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानिए समझे पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।